जहिन फ्रिंट्स आप देख रहे हैं अपना यूट्र चनल मौरिया इसनेक सेवर्ड आज की रेस्क्यू काल है संत कभीर नगर बखीरा मंदिर के ज़श्ट पास में ही बुंदी पार गाउं में देखा गया है अजगर सांप बताया जा रहा है कि यहां पर आजगर सांप है त में पर यहां पर हमें सूचना मिली बुर्ब नेकर में हीथे तो हम यहां पर आ गये हैं इसले को रेस्क्यू करने के लिए और देखते हैं कउसा है निर्वै बस्ति दूर क्योंकि इंसनी बस्त्ति में रहने से खत्रा होता है है नोग तो यहां नहीं तो हम अपने जानती हुए इसने को मार नहीं देती हैं तो में हमेद्ज अमने ही कर्षोट करते हैं इति हुआ आस treated कि बताया जा रहा कि यह वही जगह है कि जहां पर इसने देखा गया है जगह देखने पर तो यह लग रहा कि साइद हो सकता है कि अधिकर नहों कोई दूसरा साफ हो कि अधिकर नहीं है अधिकर नहीं है इंडियन कॉमस्टेंट गवाज नेख है जो कि यहां पर इंट के अंदर छीपा हुआ है और यह आजगर नहीं इंडियन कॉमस्टेंट गवाज नेख है जो कि आजगर जैसा दिखता है और बहुत दो धन्यवाद ऐसे जंतु बचाने के काल में आप लोग लगे रहें आप लोगों नहीं हमें सूचना दिया हम इसने को रिश्क्यू के इसके लिए आप लोगों को बहुत दो धन्यवाद ये ये प्राक्षिक की अधुद देन है और इने फारश्ट में बनाया रखना मार्म भी है इसे आस्चेरिक साब आस्वास होने चाहिए और इसे कोई नक्सान नहीं ये पोड़ों से निर्भी सोते हैं इनके वाइट लेने पर कोई जहर नहीं लगने माला होता है आप देख सकते हैं कितना प्यारा इसनेक है और ये अजगर नहीं है अजगर भी निर्भी सोते और ये भी निर्भी से इंडिन कॉमन स्टेंड वाइसनेक है और आप देख सकते हैं इसके सुभाव को देख सकते हैं पूर्ण रोप से निर्विस स्नेक है। और आपको कोट से धन्यवाद और आपकी महान क्रिपा हुई कि यहां के सारे लोगों के बीच में जो सांब का भय बना हुआ था जिस भय से आपने मुट किया इसके लिए कोट से आपको धन्यवाद भगवान आपकी कामना और तमाम लोगों आप तर पर रहें यहीं मेरी हुआ मिट ने को हम फारेष्ट में रीलिस करने के लिए आ चुके हैं अलाकि कोई बहुत बड़ा ओड़ा नहीं है किन्तों यहां का बड़ा फारेष्ट काफी दूर है तब तक कि आपने लहलुःण हो जाएगा तो हम इस नेरजन अरिया में इसने को रीलीज करते हैं क्यो हम इस नेजन एरिया में इसनेक को रिलीज करते हैं यह संत कभीर नगर डिश्टिक के अंतरगत बखीरा सिव मंदिर के जश्ट पार बुंदी पारा गाहों से सिरी रभी पाठक सर कहां से इसनेक रेश्क्यू हुआ और इसे हम हारेष्ट में रिलीज करते हैं जो कि इसनेक पुरोण रूप से निर्विस होता है इसके अंदर कोई जहर नहीं पाया जाता और इसे इसनेक को इंडियन कामन सेंट बुआ नाम से जाना जाता है जो कि यह हमें सुचना दी गई थी कि सर यहां पर आजगर दिखा है किन्तों यह आजगर नहीं आजगर जैसा है अजगर से मेल खाता हुआ है और हम इसनेक को यहां पर रिलीज करते हैं आप पे अपने आपको आर्जस्ट करके आसानी से जीवन बेतीत करता कि निर्भय हो करके इंसा कि आप देख रहे हैं इसका सांथ सुभा होता है और यह अभी जगह को पहचानने में लगा है और यह धीरे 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 यहां पर बिचलान करेगा आप देख सकते हैं कि इसने कितना खुबसूर्ती के साथ जा रहा है अपने नीचर में परियावरण में यहां पर अपने आपको आर्जस्ट करके आसानी से जीवन बेतीत करेगा और हम लोगों की यही कामना है कि यह भगवान के क्रिपा से अच्छी जगह आर्जस्ट हो के अपना जीवन बेतीत करें किन्तु इनके भागे में क्या लिखा है इसे हम नहीं कह सकते और इसने कहम प्राकृतिक में परिवेस में डाल दिये हैं और यहां पर इसने जा रहा है अपना कीमती समय देकर के इसी एपिसोड को देखने के लिए आपको कोटी-कोटी धन्यवाद फिर मिलते किसी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत